नमस्कार, मैं हूं श्रुति उपाध्याय और आप देख रहे हैं chunav aaj tak. राजनीति में यंग लोगों का पार्टिसिपेशन बढ़ने लगा है। यही वजह है कि बड़े नेताओं के प्रचार में परिवार के लोग नजर आ रहे हैं। इसी 2024 के लोकसभा चुनाव में कई नेता अपने बच्चों के साथ चुनाव में प्रचार करते भी नजर आ रहे हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया के बेटे महा-आर्यमन से लेकर सुप्रिया सुले की बेटी रेवती सुले तक। फिलहाल आज हम बात करेंगे यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की बेटी अदिति यादव का, जिनका नाम इन दिनों सोशल मीडिया पर जोरों पर चल रहा है, क्योंकि अदिति यादव अपनी मां डिंपल यादव के लिए प्रचार कर रही हैं। अदिति यादव की राजनीति की बारीकियों को बताने के लिए स्वयं अखिलेश यादव ने प्रयागराज की रहने वाली यंग और राजनीति के साथ अच्छी शिक्षा हासिल करने वाली निधि यादव को ये जिम्मेदारी दी है। आइए आपको बताते हैं कि कौन है निधि यादव। पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की बेटी अदिति यादव को प्रचार में जाने से पहले और प्रचार करके आने के बाद के अलावा प्रचार करने के दौरान हर राजनीति की बारीकियां प्रयागराज की रहने वाली निधि यादव उनको बता रही हैं। अदिति यादव के साथ निधि यादव राजनीति के ग्राउंड में हर जगह कदम ताल कर रही हैं। Nidhi Yadav prayagraj के जॉर्ज टाउन इलाके की रहने वाली हैं। इनके पिता वासुदेव एमएलसी रह चुके हैं। एमएलसी बनने से पहले इनके पिता वासुदेव यादव यूपी बोर्ड के सचिव भी रह चुके हैं। निधि यादव की शुरुआती शिक्षा प्रयागराज के नामी स्कूल जीएसएस से हुई है। निधि यादव ने 10वीं कानपुर से तो 12वीं इलाहाबाद से पास किया है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन अर्थशास्त्र से किया है। यही नहीं, निधि यादव ने एलएलबी तो एमबीए भी कर रखा है। निधि यादव का प्रयागराज में अपना डिग्री कॉलेज है, जिसकी वो प्रबंधक भी हैं। निधि यादव ने एमबीए करने के बाद कॉरपोरेट सेक्टर दिल्ली में जॉब भी किया है। निधि यादव ने अपना एक मुंबई में शोरूम भी खोला था, लेकिन समय के अभाव के कारण एक साल में उसे बंद करना पड़ा। वर्तमान में निधि यादव समाजवादी पार्टी की महिला विंग समाजवादी महिला सभा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष की जिम्मेदारी संभाल रही हैं। इसके अलावा वो समाजवादी पार्टी की मीडिया पैनलिस्ट भी हैं। निधि यादव अखिलेश सरकार में पर्यटन विभाग में सलाहकार भी रह चुकी हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक निधि यादव अखिलेश सरकार के समय चुनावी अध्ययन के लिए अमेरिका भी जा चुकी हैं। उत्तर प्रदेश के Mainpuri को हॉट सीट माना जाता है। यहाँ से सपा सांसद डिंपल यादव लोकसभा के लिए दोबारा मैदान में उतरी हैं। Mainpuri में 7 मई को वोटिंग है। अब देखना दिलचस्प होगा कि मां डिंपल यादव की चुनावी रण में अदिति यादव की मेहनत रंग ला पाती है या नहीं। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।